नमस्कार विद्यार्थियों, जीएलसी Bikaner यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः आपका स्वागत है। अब हम एलएलबी सेकंड ईयर के सब्जेक्ट भारतीय दंड संहिता 1860 को प्रारंभ करेंगे। The Indian penal code 1860 न केवल विधि द्वितीय वर्ष के लिए महत्वपूर्ण है, अपितु विभिन्न स्टेट में जुडिशल कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट के रूप में क्वेश्चन आते हैं। भारत में दांडिक व्यवस्था में एकरूपता और समानता नहीं थी। भिन्न भिन्न देशी रियासतें, राज्यों में या तो मुगल दांडिक व्यवस्था का प्रचलन था या अलग अलग रूल रेगुलेशन के तहत दंड व्यवस्था का प्रावधान किया गया था। सन 1833 में भारत में प्रथम विधि आयोग की स्थापना हुई। प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष लॉर्ड मैकाले को बनाया गया। उस समय भारत में संहिताकरण का दौर था, यानी लॉर्ड मैकाले और सर हेनरी मैन के द्वारा भारत राज्य क्षेत्र में प्रचलित भिन्न भिन्न प्रथाओं, अभिसमयों, विधियों, उनको एक जगह कोडिफाई करके और उनको संहिताबद्ध करने का दौर चल रहा था। चूँकि भारत में दंड विधि की एक रूपता नहीं थी, अधिकांश दंड विधियों का प्रारूप मुगल शासन व्यवस्था पर आधारित था। अतः प्रथम विधि आयोग के अध्यक्ष लॉर्ड मैकाले ने भारत में प्रचलित विभिन्न दंड विधियों को समेकित करके एक जगह संशोधित करके और इंग्लैंड की संसद हाउस ऑफ कॉमन्स में इस विधेयक को पेश किया। इंग्लैंड की संसद के द्वारा इस विधेयक को 6 अक्टूबर 1860 को पारित किया गया, यानी इंग्लैंड के संसद के दोनों सदनों के द्वारा 6 अक्टूबर 1860, 6 अक्टूबर 1860 को इस बिल को पास किया गया और ये भारतीय दंड संहिता संपूर्ण भारत राज्य क्षेत्र के लिए लागू हुई। भारतीय दंड संहिता 1860 पारित होने के ठीक दो साल बाद 1 जनवरी अठारह सौ बासठ, फर्स्ट जनवरी 1862 को भारत में लागू की गई। मैकाले की प्रतिभा और विद्वता का यह प्रयास माना जाता है कि आज दिनांक तक केवल IT act के संशोधन को छोड़ करके कोई विशेष संशोधन नहीं हुए हैं। कुछ संशोधन हुए हैं जिसमें केवल दंड को बढ़ाया गया है या अपराध को गंभीर बनाया गया है। इसीलिए भारतीय दंड संहिता 1860 में मैकाले की प्रतिभा और विद्वता का भी प्रमाण माना जाता है। स्टूडेंट्स, इसका नाम है द Indian penal code. ये कोड है यानी संहिता है, एक्ट नहीं है। संहिता का तात्पर्य होता है पूर्व में प्रचलित विधियों को एक जगह कंसोलिडेट, समेकित करना, उसमें संशोधित करना और उन सबको मिला करके एक कोड बनाया जाता है, इसीलिए उसे संहिता कहा जाता है। यानी ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा भारत में प्रचलित विभिन्न दंड विधियों को एक जगह संशोधित और समेकित करके एक विधि बनाएगी, इसीलिए इसे कोड कहते हैं, ये एक्ट नहीं है। स्टूडेंट्स, इसमें एक क्वेश्चन आता है कि ये भारतीय दंड संहिता किसके द्वारा पारित की गई थी, तो आपका आंसर होगा ब्रिटिश पार्लियामेंट, इंग्लैंड की संसद के द्वारा पारित किया गया था। दूसरा क्वेश्चन आता है कि भारतीय दंड संहिता का बिल किसने पेश किया था, तो लॉर्ड मैकाले ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में भारतीय दंड संहिता 1860 के बिल को पेश किया था। फिर ये पूछा जाता है कि ये भारत में कब लागू हुई, तो ठीक दो साल बाद 1 जनवरी अठारह सौ बासठ को ये भारत में प्रवृत्त हुई।
इसमें कुल 23 चैप्टर अर्थात 23 अध्याय और टोटल 511 धाराएँ 511 सेक्शन हैं। भारतीय दंड संहिता 1860 में अपराधों को परिभाषित किया गया है तथा उनके लिए दंड का प्रावधान किया गया है। यह संहिता किसी व्यक्ति के द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो उस पर लागू होती है। अपराध क्या है, इस संहिता की धारा 40 में परिभाषित किया गया है। धारा 40 के अनुसार ऐसा कोई कार्य या लोप जो तत्समय प्रवृत्त विधि के तहत दंडनीय बना दिया गया हो वो अपराध है। अर्थात ऐसा कोई कार्य या लोप, एक्ट एंड ओमिशन, जिसे या तो किसी लोकल लॉज के द्वारा या किसी स्पेशल लॉ के द्वारा उसे पनिशेबल घोषित कर दिया गया है तो वो अपराध माना जाएगा। कोई व्यक्ति अगर अपराध करता है तो भारतीय दंड संहिता लागू होगी। अब हम देखते हैं कि किसी अपराध के क्या आवश्यक तत्व है। अर्थात दूसरे शब्दों में ये देख सकते हैं कि भारतीय दंड संहिता के लागू होने के लिए एसेंशियल एलिमेंट्स क्या है, इसके आवश्यक तत्व क्या है। पहला आवश्यक तत्व है किसी मानव या व्यक्ति के द्वारा अपराध किया जाना, to commit offence by person and human. अर्थात कोई अपराध तब होगा जब किसी मनुष्य के द्वारा कोई आपराधिक कार्य किया गया हो या किसी व्यक्ति के द्वारा। व्यक्ति शब्द की परिभाषा भारतीय दंड संहिता 1860 के धारा 11 सेक्शन 11 में दी गई है कि कोई कंपनी, संगम, एसोसिएशन या कोई कॉरपोरेट बॉडी है, निगमित निकाय है, चाहे वो निगमित हो या नहीं हो, व्यक्ति शब्द के अंतर्गत आते हैं। अर्थात पर्सन वर्ड के अंतर्गत, व्यक्ति शब्द के अंतर्गत आर्टिफिशियल पर्सन यानी कृत्रिम व्यक्ति और नेचुरल पर्सन प्राकृतिक व्यक्ति, दोनों व्यक्ति शामिल हैं। इनके द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो वो अपराध होगा और भारतीय दंड संहिता लागू होगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक कोई निगम है या कोई कंपनी है या रजिस्टर्ड सोसाइटी है, वो भी अपराध कर सकती है। अर्थात उसके द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो उसके जो प्रबंधक होंगे वो उत्तरदायी होंगे प्रतिनिधिक दायित्व के सिद्धांत के आधार पर।
तो भारतीय दंड संहिता किसी व्यक्ति के द्वारा कोई अपराध किया जाता है तो उस पर लागू होती है। यदि किसी जानवर के द्वारा अपराध किया जाता है तो यह लागू नहीं होगी। दूसरा आवश्यक तत्व है मेंसरिया, यानी आपराधिक मन स्थिति का होना। कोई भी व्यक्ति कोई कार्य या लोप करता है, यदि उसके एक्ट एंड ओमिशन के पीछे आपराधिक मन स्थिति यानी दुराशय का भाव नहीं है तो वो अपराध नहीं माना जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक व्यक्ति बस में चढ़ता है और बिना किसी इंटेंशन के किसी दूसरे व्यक्ति को धक्का लग जाता है, तो यहाँ अपराध नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको आपराधिक कार्य करने का मेंसरिया नहीं था। मेंसरिया का सिद्धांत यह है कि जब तक कोई कार्य दूषित मन से, दोषी मन से नहीं किया जाता है तब तक अपराध नहीं होगा। भारतीय दंड संहिता में मेंसरिया को पॉजिटिव और नेगेटिव सेंस और स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी इन तीन अर्थों में समाविष्ट किया गया है। सकारात्मक, दूसरा नकारात्मक, तीसरा कठोर दायित्व के रूप में। इंग्लैंड में मेंसरिया को अलग से साबित करना होता है, जबकि भारत में संबंधित अपराध की धारा में ही मेंसरिया को समाविष्ट किया गया है, जैसे नेग्लिजेंसी, उपेक्षा, इंटेंशन, मोटिव, उतावलापन, गुड फेथ, कपटपूर्वक आदि। अब हम बढ़ते हैं तीसरे आवश्यक तत्व कि कोई भी व्यक्ति इस मेंसरिया की स्थिति को आगे बढ़ाते हुए, अग्रसण करते हुए कोई कार्य या लोप किया हो, या तो उसने कोई काम किया है या जो काम करना था वो नहीं किया है तो लोप किया है। अर्थात पहला आवश्यक तत्व है कि किसी व्यक्ति के द्वारा अपराध किया गया है। दूसरा, ऐसा अपराध करते समय उस पर मेंसरिया की स्थिति होनी चाहिए, आपराधिक का दोषी मन होना चाहिए। और तीसरा, ये जो अपराध किया गया है वो उस मेंसरिया के द्वारा आगे बढ़ते हुए किसी कार्य के द्वारा अपराध किया गया है या किसी लोप के द्वारा। कार्य के द्वारा का मतलब एक ने बी की हत्या की तो उन्होंने कार्य के द्वारा किया है। ओमिशन के द्वारा, जैसे एक जेल प्रहरी का कर्तव्य है कि वो जेल की सुरक्षा करे, जबकि वो किसी कैदी को निकल भागने में सहायता करता है, तो हालांकि उसने कोई कार्य नहीं किया है लेकिन उसका निकल भागना सहन करता है, तो ये उसका ओमिशन माना जाएगा और अपराध की श्रेणी में आएगा। अर्थात कोई व्यक्ति ने अपराध किया हो और उस अपराध करने में उसकी मेंसरिया मन स्थिति हो और ऐसा अपराध उन्होंने किसी कार्य के द्वारा या लोभ के द्वारा An offence commit by act and omission. और नेक्स्ट और अंतिम इसका आवश्यक तत्व आता है, ऐसे आपराधिक कार्य से मनुष्य को या समाज को क्षति पहुँची हो, अर्थात जो आपराधिक मनस्थिति के आकर्षण में किसी कार्य या लोभ के द्वारा जो अपराध किया गया है उसे किसी व्यक्ति को या समाज को इंजरी, क्षति हुई है। क्षति शारीरिक हो सकती है, फिजिकली, मानसिक हो सकती है, मेंटल, और उसकी प्रतिष्ठा, डिग्निटी को हो सकती है क्षति, और उसकी प्रॉपर्टी, संपत्ति को क्षतिकारित की जा सकती है। अर्थात ऐसे आपराधिक कार्य से किसी को क्षति नहीं होती है तो वो अपराध की श्रेणी में नहीं भी आता हो। जैसे अपकृति विधि में पढ़ते हैं इंजूरिया साइनम टेमनम, अर्थात किसी भी व्यक्ति को विधिक क्षति होना आवश्यक है तभी वो क्षतिपूर्ति ले सकता है। तो स्टूडेंट्स, अपराध के आवश्यक तत्व ये है कि किसी मनुष्य या व्यक्ति के द्वारा अपराध कारित करना, अपराध कारित करते समय उसकी मेंसरिया, दोषी मन होना, और अपराध या तो किसी कार्य के द्वारा या लोभ के द्वारा किया गया हो जिससे किसी व्यक्ति को और समुदाय को, समाज को क्षति हुई है तो वो अपराध माना जाएगा और ऐसे अपराध पर भारतीय दंड संहिता लागू होती है और वो पनिशेबल होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू इस आईपीसी को पूरी करेंगे। उम्मीद है कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम और एलएलबी सेकेंड ईयर के लिए ये सब्जेक्ट समझ में आएगा और महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। धन्यवाद। Thank you.